हेलो गाइस, आपका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है जिसका नाम है देसी फार्मर। चलिए आज का video शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले यदि आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और जिन्होंने सब्सक्राइब कर लिया उनके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए हम आपको दिखाते हैं जो हमारा 160 बकरियों का फार्म बन रहा है, आ, उसमें जो ट्रस्ट लादे जा रहे हैं वो हम आपको दिखाते हैं। देख पा रहे होंगे इसमें सात ट्रस्ट लदे हुए हैं और ये नीचे पाइप भी जो पड़ा हुआ है आपको पूरा दिख रहा होगा। चलिए हम इन ट्रस्टों को आपको दिखाते हैं जो किस प्रकार से इनमें फिट किए जा रहे हैं और जो शेड क्या ये बनाना उचित रहेगा बकरियों को पालन के लिए। स्पेशली हम आपको ये बताते हैं कि इस प्रकार का बनाना दरअसल आवश्यक है जहाँ पर ज़्यादा हवाएँ चलती हैं और ज़्यादा तूफ़ानें आती हैं। आप देख पा रहे होंगे ये आसपास में ज़्यादा घर भी नहीं है, तो लगातार इसमें ज़्यादा हवा आते हैं जिसके कारण इस प्रकार का बनाना आवश्यक होता है। यदि आप कमज़ोर बनाते हैं तो फिर आपको दिक्कत होता है, दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, इसलिए ये ट्रस्टें लादे जा रहे हैं। चलिए हम आपको दिखाते हैं फ़िलहाल जो आ, किस प्रकार से होल्डिंग किया जा रहा है इसमें। चलिए हम फ़िलहाल इस सीढ़ी से चढ़ते हैं ऊपर और हम आपको दिखाते हैं। देख पा रहे होंगे आप इसमें किस प्रकार का होल्डिंग किया गया हुआ है, इधर से भी और इधर से भी होल्डिंग किया गया हुआ है और ऊपर में भी इस प्रकार का सभी में होल्डिंग किया गया हुआ है। प्लेटें बिछी हुई है और प्लेटों को ढलाई कर दिया गया है। चलिए हम उतर कर हम आपको दूसरी जगह दिखाते हैं। फ़िलहाल आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और आगे देखते रहें video. देख पा रहे होंगे ये भी जो छोटे-छोटे पाइप है, इसमें सोलह खेंद्रियाँ बन रही है जो कि हमने पिछले कई video में आपको बताया होगा। इसी के साथ हम video समाप्त करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।